नमस्कार, आज हम लोग एनाटॉमी के एक नए टॉपिक में बात करेंगे एंटीरियर कंपार्टमेंट ऑफ थाई के बारे में। हम जानने की कोशिश करेंगे थाई के आसपास के स्ट्रक्चर्स को और वहाँ पर कौन-कौन से मसल्स हैं, वहाँ पर कौन-कौन से नर्व्स, कौन-कौन से वेसल्स, इंपॉर्टेंट वेसल्स, नर्व्स, उनके मसल्स के एक्शन, उन सारी चीज़ों को आज हम बात करेंगे। ज़्यादा स्पेसिफिक होते हुए आज हम बात करेंगे एंटीरियर कंपार्टमेंट ऑफ थाई के बारे में। तो चलिए हम बात करते हैं इससे और हम जानने की कोशिश करते हैं यहाँ पर कौन-कौन सी मसल्स पाई जाती हैं, उससे हम शुरू करते हुए अपनी बात को आगे बढ़ाएंगे। तो यहाँ पर फेशियल कंपार्टमेंट ऑफ थाई की बात करें तो थाई में एक्चुअली तीन अलग अलग कंपार्टमेंट्स बनते हैं। यहाँ पर जब आप देखेंगे थाई को एनाटॉमिकली जब समझने की कोशिश करेंगे तो यहाँ पर तीन अलग अलग कंपार्टमेंट्स नजर आते हैं, एंटीरियर कंपार्टमेंट, मीडियल कंपार्टमेंट और पोस्टीरियर कंपार्टमेंट। यहाँ पर जो कंपार्टमेंट्स बने हैं वो डीप फेशिया की सीथ अंदर की ओर जाकर के सेप्टा बना दी गई, जिसकी वजह से तीन कंपार्टमेंट्स बन गए। तो ये कैसे बने होंगे? ये तीन फेशियल सेप्टा जो कि इसको तीन अलग अलग कंपार्टमेंट में डिवाइड करती है, ये कैसे बनी? Inner aspect of deep fascial sheath sheath के द्वारा। तो डीप फेशियल सीथ के इनर एस्पेक्ट के द्वारा बना, जो कि थाई का होता है, और इसी के द्वारा तीन अलग अलग सेप्टा डेवलप हुए, जिसकी वजह से यहाँ पर तीन कंपार्टमेंट्स बने हैं। यहाँ पर आपको समझना होगा कि हर एक कंपार्टमेंट की मसल्स अलग अलग होंगी, वहाँ पर नर्व सप्लाई और आर्टरीज अलग अलग होंगी। इन तीन कंपार्टमेंट पर खास तौर पर जब हम बात करते हैं नर्व सप्लाई के हिसाब से, तो एंटीरियर कंपार्टमेंट को नर्व सप्लाई फिमोरल नर्व देता है, जबकि मीडियल कंपार्टमेंट को ऑब्ट्यूरेटर नर्व और पोस्टीरियर कंपार्टमेंट को सियाटिक नर्व की सप्लाई यहाँ पर मिलती है। तो यहाँ नर्व जो खास हैं उनका नाम आपको याद रखना है। मीडियल के लिए ऑब्ट्यूरेटर, एंटीरियर के लिए फिमोरल और पोस्टीरियर के लिए सियाटिक नर्व। अब हम इतना समझने के बाद पूरी तरीके से स्पेसिफिक होते हुए हम बात करेंगे एंटीरियर कंपार्टमेंट के बारे में। तो यहाँ पर हम एंटीरियर कंपार्टमेंट को समझने की कोशिश करेंगे और उसी को लेकर के अब हमें डिस्कस करना है। यहाँ पर मसल्स के जो नाम है उस पर ध्यान न देते हुए आप यहाँ पर देखिए डीप फेशिया के द्वारा कैसे अलग अलग कंपार्टमेंट्स बने हुए हैं। तो यहाँ पर देखिए डीप फेशिया ने इसको कैसे अलग अलग कंपार्टमेंट्स में डिवाइड किए हुए हैं। तो यहाँ पर देखें ये आगे की ओर है एंटीरियर कंपार्टमेंट थाई का, इधर की ओर है मीडियल कंपार्टमेंट और पीछे की ओर है पोस्टीरियर कंपार्टमेंट। हमें अभी सिर्फ वन बाय वन करके स्टेप वाइज यहाँ पर जाना है और उसके आधार पर समझने की कोशिश करनी है ये कंपार्टमेंट्स कैसे बने हुए हैं। तो यहाँ पर अब हम एंटीरियर जो कंपार्टमेंट है उस पर ज़्यादा स्पेसिफिक होते हुए चलेंगे। यहाँ पर कुछ खास मसल्स होती हैं। मसल्स में sartorius muscle, iliacus muscle, psoas muscle, pectineus muscle और क्वाड्रिसेप्स फिमोरिस मसल इसके लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। यहाँ पर ब्लड सप्लाई भी बड़ी खास है। यहाँ पर फिमोरल आर्टरी की ब्लड सप्लाई यहाँ पर दी जाती है। नर्व सप्लाई में फिमोरल नर्व की सप्लाई होती है और यहाँ जब हम इन मसल्स के एग्रीगेटेड जो एक साथ जो हम एक्शन देखते हैं उसमें फ्लेक्शन ऑफ हिप और एक्सटेंशन ऑफ नी के लिए ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो ये जितने भी मसल्स हैं ये हिप का फ्लेक्शन और नी का एक्सटेंशन कराते हैं। तो इस एक्शन को समझने से पहले ज़रूरी यह है कि हम उन मसल्स को देख लें। तो अगले हम इमेज में देखने की कोशिश करेंगे उन मसल्स को जो एंटीरियर कंपार्टमेंट से संबंधित हैं। तो उन मसल्स को देखें तो यहाँ पर आप कलर वाइज देख रहे हैं, ये है सार्टोरियस। कलर से आप देखें सार्टोरियस मसल है। अभी हम इंडिविजुअली हर एक मसल को दिखाने का प्रयास करेंगे। यहाँ पर देखें आप तो येलो कलर से दिखाया गया है रेक्टस फिमोरिस को। तो यहाँ पर देखिए रेक्टस फिमोरिस फीमर के साथ सीधा सीधा है तो इसलिए रेक्टस फिमोरिस, ठीक है। फिर यहां पर है वेस्टस मीडियालिस, मीडियल साइड में इसलिए वेस्टस मीडियालिस, लेटरल साइड में है तो वेस्टस लेटरलिस। कलर के साथ लिंक करते हुए आप देखेंगे तो समझ पाएंगे। सार्टोरियस मसल यहां पर है। पेक्टिनियस, इसके बारे में मैंने आपको फिमोरल ट्रायंगल के टॉपिक में बता चुका हूं। यहां पर देखिए श्वास मेजर, यहां पर देखिए यहां पर श्वास मेजर ये मसल है जो कि लाइट ग्रीन कलर से है। श्वास मेजर, श्वास मेजर मसल यहां पर है। जबकि यहां पर आप देख रहे हैं इलियाकस मसल के बारे में। तो इन हर एक मसल्स को हम इंडिविजुअली अभी बात करेंगे, लेकिन एग्रीगेटेड वे में कहें तो ये क्या करेंगी, ये यहां पर अगर आप कहें तो हिप में यहां से अगर हम कहें तो ये क्या करेंगे, ऊपर की ओर उठाने का काम करेंगे। तो इसलिए क्या होगा, यहां पर देखें ये ऊपर की ओर उठाएंगे तो यहां पर क्या होगा, फ्लेक्शन होगा। तो हिप ज्वाइंट पर ये फ्लेक्शन का काम करती हैं। वहीं जब ये मसल्स ऊपर की ओर खींचेंगी तो नी का क्या होगा, ये नी आगे की ओर बढ़ करके आएगा ना, मेरी बात समझ रहे हैं आप। जैसे ये ऐसे है हमारा पैर, तो यहां पर देखिए नी है और ये हमारा हिप है। तो जब ये मसल्स यहां पर खींचेंगी तो क्या होगा, ये पार्ट आगे की ओर जाएगा, तो ये क्या होगा, एक्सटेंशन ऑफ नी होगा। यहां पर क्या होगा, एक्सटेंशन ऑफ नी होगा जब ये मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगी। और जब ये मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करती हैं तो क्या होगा, हिप पर भी क्या होगा, फ्लेक्शन होगा। तो हिप पर फ्लेक्शन और यहां पर एक्सटेंशन, क्योंकि ये आगे की ओर भागेगा। मुझे उम्मीद है कि आप इस मसल के एक्शन को समझ पा रहे होंगे, क्योंकि जितना ही अच्छे से हम इसे महसूस कर पाएंगे उतना ही बेहतर होगा हमारी अंडरस्टैंडिंग। तो चलिए वन टू वन हम मसल्स पर बात करते हैं। हम समझने की कोशिश करते हैं इलियोसोआस के बारे में। तो इलियोसोआस की ओरिजिन कहां पर होती है, इसमें इलियोस्वास, इसमें दो मसल हैं, इसमें दो मसल्स हैं, एक है इलियकस और दूसरा है स्वास। स्वास में भी स्वास मेजर। तो आप देखेंगे कि ये इलियकस कहाँ से ओरिजिन होगा, इसकी ओरिजिन होगी इलियक फोसा से, इलियक फोसा, समझ रहे होंगे आप। इलियक फोसा को अभी हम आपको दिखाने का प्रयास करेंगे, इलियकस कहाँ से निकलेगा। यह इलियम के इलियक फोसा से ये निकलेगा, समझ रहे हैं आप। तो ये चीज आपको याद रखना है, इलियम के इलियक फोसा से इलियकस निकलेगा, नाम एकदम समझ में आता है। वहीं स्वास, स्वास कहां से निकलेगा, टी ट्वेल्व वर्टिब्री से और लंबर वर्टिब्री के, ये सारे हॉरिजॉन्टल प्रोसेस से निकलता है। इन दोनों ही वर्टिब्री टी ट्वेल्व और लंबर वर्टिब्री जितने भी हैं उनके हॉरिजॉन्टल प्रोसेस से ये निकलेगा। नर्व सप्लाई कहां पर होगा, तो यहां पर अगर हम देखें तो नर्व सप्लाई को अभी खैर ओरिजिन को हम बात कर लिए इलियकस, इलियम के इलियक फोसा से, और स्वास मेजर जो है टी ट्वेल्व और लंबर वर्टिब्रा के हॉरिजॉन्टल प्रोसेस से, और इसका इंसर्शन कहां पर होता है, लेसर ट्रोकेंटर ऑफ फीमर पर। इसको मैं अभी जस्टिफाई करने की कोशिश करूंगा, आप घबराइए नहीं, एक बार देख लीजिए, बस नाम समझ लीजिए। इसका सप्लाई कहां पर होगा, when nerve supply psoas major का जो सप्लाई होता है वो एल वन, एल टू और एल थ्री के एंटीरियर रेमाई से होता है। तो स्वास मेजर की जो नर्व सप्लाई होती है वो anterior rami of L one, L two और एल थ्री के द्वारा होता है, जबकि इलियाकस का फीमोरल नर्व से होता है। तो ये दोनों चीजें आपको याद रखना होगा, एल वन से एल थ्री और इलियाकस का फीमोरल नर्व से। हर एक चीज को मैं इमेज के माध्यम से दिखाने का प्रयास करूंगा और आप समझ लें कि ये इलियोस्वास, चूंकि इनका जब हम बात करते हैं इंसर्शन की ना, तो ये इलिया, इलियाकस और स्वास मेजर दोनों मिल करके कंजॉइंट होकर के एक साथ जुड़ करके अपना इंसर्शन देती हैं फीमर के लेसर ट्रोकेंटर में, इसलिए इनको एक साथ हम कहते हैं इलियोस्वास कहते हैं। और ये इसीलिए आगे इनका नाम जब भी बोला इलियोस्वास बोला जाता है। और ये पावरफुल फ्लेक्सर हैं थाई की हिप जॉइंट पर। तो हिप जॉइंट पर आपको समझना होगा। हिप जॉइंट के लिए मैंने भी आपको बताया था फ्लैक्स होना, फ्लैक्स होने के लिए कौन सी मसल इन्वॉल्व होती है, इलियोस्वास। कहां पर होती है, इसको एक बार इमेज के माध्यम से यहां पर दिखाने का प्रयास करूंगा मैं। तो यहां पर आप देखें, यहां पर आप देख रहे हैं ये टी ट्वेल्व, आप इस इमेज में देखें तो यहां पर क्या है, ये टी ट्वेल्व से निकलते हुए, टी ट्वेल्व से निकलते हुए ये एल वन, यहाँ पर देखिए lumbar vertebra L one, L two, L three है ना, यहाँ देखिए एल फोर, यहाँ के हॉरिजॉन्टल प्रोसेस से ये निकलता है। यहाँ पर देखिए ये निकल रहा है और ये है कौन सा, स्वास मेजर। आप देख रहे हैं स्वास मेजर है, देख पा रहे हैं आप, है ना? ये देखिए सोआस मेजर है, जबकि इलियम के इलियम के इलियक फोसा से, यहाँ पर देखिए इलियम के इलियक फोसा से कौन निकल रहा है? इलियकस मसल। ये दोनों ही मसल एक साथ यहाँ पर देखिए जा करके लेसर ट्रोकेंटर ऑफ फीमर पर जाकर के इंसर्ट कर रही हैं। तो यहाँ पर आपको समझना होगा ये चीज़ कि ये दोनों ही मसल, ये तो ठीक है, ये एंटीरियर सुपीरियर इलियक स्पाइन से यहाँ पर प्यूबिक ट्यूबरकल तक कौन है, इंग्वाइनल लिगामेंट, ये तो अलग चीज़ हो गई। लेकिन यहाँ पर आप सिर्फ इन्हीं दोनों मसल्स पर आप ध्यान दें इलियोसोआस के बारे में। और जब ये कॉन्ट्रैक्ट करेगा, ओरिजिन इधर है, इंसर्शन यहाँ पे है, तो जब ये कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो ये क्या करेगा, हिप ज्वाइंट पर ये फ्लेक्शन का काम करेगा। इस चीज़ को इंपॉर्टेंट था समझना। और जब मैं आपको बात बता रहा था कि ये कैसे नर्व सप्लाई होगी, तो आप इसको देखें, ये L one to L three anterior rami के द्वारा सोआस मेजर का और फिमोरल नर्व के द्वारा इलियकस का। तो चलिए देखने की कोशिश करते हैं यहाँ पर उन मसल्स को, इलियक्स, इलियकस को और सोआस मेजर को एक बार इंडिविजुअली यहाँ पर हम समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर आप देखें twelfth thoracic nerve, sorry twelfth thoracic vertebrae और सभी लंबर, जो कि सभी के सभी जो फाइव लंबर वर्टिब्री हैं उनके हॉरिजॉन्टल प्रोसेस से ओरिजिन हो रही है इस मसल की, सोआस मेजर मसल की। और इलियाकस का आप देखें यहाँ पर, तो इलियाकस कहाँ से ले रहा है अपना ओरिजिन, आप देखें इलियाकस जो है इलियम के यहाँ पर, इलियाकस जो है इलियम के इलियक फोसा से देखिए इसकी ओरिजिन है, और ये दोनों ही एक साथ जा करके फीमर के लेसर ट्रोकेंटर पर जा करके इंसर्ट कर रहे हैं। उसको एक बार और इमेज में हम इलियाकस को मैं दिखाने का प्रयास करूंगा। यहाँ पर आप देखें अलग अलग तरीके से आप अलग अलग एंगल से इसको देख सकते हैं कैसे ये जा करके इंसर्ट कर रहा है। अब हम नेक्स्ट मसल की बात करेंगे यहाँ पर क्वाड्रेटस फिमोरिस की। तो क्वाड्रेटस फिमोरिस एक्चुअली चार अलग अलग मसल्स से मिलकर के बना हुआ है। इसमें तीन वेस्टस मसल होती हैं और एक रेक्टस मसल होती है। तो यहां पर क्या होगा, तीन वेस्टस जो मसल होती हैं उनके बारे में हम देखेंगे, फिर एक जो रेक्टस मसल है उसको भी देखेंगे। तो quadratus femoris, quadra means four, तो वहां से इस टर्म को हमें याद रखना है। तो यहां पर ये क्वाड्रेट क्वाड्रिसेप्स फिमोरिस जिसको हम कहते हैं, या क्वाड्रेटस फिमोरिस या क्वाड्रिसेप्स फिमोरिस, ये तीन वेस्टस मसल से मिलकर के और एक फिमोरिस मसल से मिलकर के बना होता है। इसमें वेस्टस मीडियालिस, वेस्टस इंटरमीडियस और वेस्टस लैटरलिस, ये तीन वेस्टस मसल हैं और एक रेक्टस फिमोरिस मसल है। इसको देख लेते हैं ये कैसे दिखेंगे, उनके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम rectus femoris, vectus vastus medius, vastus intermedius और वेस्टस लैटरलिस के बारे में हम बात करेंगे। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं, इन सब के ओरिजिन पॉइंट को समझने की कोशिश करते हैं।
तो आप यहाँ पर देख रहे हैं रेक्टस फिमोरिस से हम शुरू करें तो रेक्टस फिमोरिस का ओरिजिन पॉइंट कहाँ पर? एंटीरियर इंफीरियर इलियक स्पाइन। एक तो है एंटीरियर सुपीरियर और ये है एंटीरियर इंफीरियर। तो ये एंटीरियर इंफीरियर है, सुपीरियर नहीं है, इंफीरियर है। इंफीरियर इलियक स्पाइन से शुरू होकर के और यहाँ पर तो यहाँ पर एंटीरियर इंफीरियर इलियक स्पाइन के अलावा थोड़ा सा इसका हिस्सा अपर पार्ट ऑफ एसिटाबुलम से भी इसका ओरिजिन लेता है, ऐसा मानते हैं। और ये इंसर्ट कहां पर करेगा? इसका इंसर्शन होगा क्वाड्रिसेप्स टेंडन पर। यहां इंसर्शन कहां होगा? ये क्या करेगा? ये क्वाड्रिसेप्स टेंडन बनाते हुए ये बाकी सारे जो वेस्टस जो मसल्स हैं उनके टेंडन के साथ, यहां पर देखिए जो भी वेस्टस मसल है, तीन वेस्टस और एक रेक्टस है ना, इस तरीके से आपको याद रखना है। तो सभी मसल्स एक साथ क्वाड्रिसेप्स टेंडन बनाती हैं और ये एक खास तरीके से इंसर्ट करेंगी ये पटेलर टेंडन पे। ये यहां पर पटेलर टेंडन पर ये जा करके इंसर्ट करती हैं, ये इंसर्ट करती हैं पटेलर टेंडन पे। यहां पर आप देखिए ना, ये सारा क्वाड्रिसेप्स टेंडन बनाते हुए पटेला का मतलब यहाँ का जो टेंडन, और फिर आप यहाँ पर देखें, फिर टेंडन के बाद फिर यहाँ से देखिए लिगामेंट बना और ये जाकर के टीबियल ट्यूबरोसिटी पर जाकर के इंसर्ट करते हैं। तो यहाँ से इंसर्शन के लिए ये क्या बनाएंगे, आ, आप यहाँ पर देखें तो ये क्वाड्रिसेप्स टेंडन बनाते हुए पटेला को इंक्लोज करते हुए यहाँ पर देखिए ये एक्चुअली जाकर के टीबियल ट्यूबरोसिटी पर जाकर के इंसर्ट करेंगे। इसी तरीके से ये हमारा रेक्टस फिमोरिस हो गया। वेस्टस के बारे में बात करते हैं। यहां पर इस मसल की ओरिजिन की बात करें तो ये यहां पर देखें आप, ये खास मसल है जो कि इंटायर लेंथ ऑफ फीमर पर इसकी ओरिजिन का पॉइंट दिखता है। तो ये देखिए मीडियली है, मीडियली अलोंग इंटायर लेंथ जो फीमर का है इस पर इसकी ओरिजिन होती है और ये क्वाड्रिसेप्स टेंडन के रूप में ही आगे जाकर के ये देखिए इसी के साथ जुड़ जाता है। यहाँ पर इसका ओरिजिन के पॉइंट्स की बात करें तो जब ज़्यादा स्पेसिफिक होकर के इसका परिचय देंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये lower part of intertrochanteric line से इसकी ओरिजिन एक है, दूसरा यहाँ पर स्पाइरल लाइन पर होगा थोड़ा सा, इसके अलावा medial lip of linea aspera, aspera है ना, medial lip of linea aspera से इसकी ओरिजिन होगा और ये मीडियल सुप्राकॉन्डाइलर लाइन से इसका अपर टू थर्ड ऑफ, यहां पर देखिए upper two third of medial supracondylar line से इसकी ओरिजिन होगी और ये जा करके इंसर्ट करेगा क्वाड्रिसेप्स टेंडन बनाते हुए यहाँ पर चला जाएगा आगे की ओर। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये इंसर्ट कहाँ पर होगा, ये बेस और अपर टू थर्ड पार्ट जो मीडियल बॉर्डर है पटेला का, वहाँ पर जाकर के, ये देखिए मीडियल जो बॉर्डर है अपर टू थर्ड, आप देखिए upper two third medial border of patella पर जाकर के ये इंसर्ट हो रहा है और ये भी क्वाड्रिसेप्स टेंडन का ही एक रूप बनकर के यहाँ पर जाएगा। तो ये मीडियल साइड में, इस साइड में जाकर के इसका इंसर्शन होगा। यहाँ से ये मीडियली है ना, तो आप यहाँ पर देखिए मीडियली ये इस साइड में आकर के इसका इंसर्शन होगा। ये करेगा क्या, इसका भी काम होगा, अगर ये मसल अपने लेवल पर जब ये वर्क करेगा तो ये जब ऊपर की ओर कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो नी ज्वाइंट का क्या होगा, एक्सटेंशन, यानी आगे की ओर एक्सटेंशन होगा। तो नी ज्वाइंट के एक्सटेंशन में इसका इंपॉर्टेंस है वेस्टस मीडियस का। तीसरी मसल है वेस्टस इंटरमीडियस। वेस्टस इंटरमीडियस को देखें तो यहाँ पर इस वेस्टस इंटरमीडियस की बात करें तो इसकी ओरिजिन काफ़ी बड़ी, और आपको मैं बता दूँ कि जब आप इसको एंटीरियरली जब आप देखते हैं, या यूँ कह लें कि एंटीरियर व्यू में देखने पर ये बहुत बड़ा इसका ओरिजिन होता है। यहाँ से यहाँ तक काफ़ी बड़ा इंटीरियरली जब आप देखेंगे वेस्टस मीडिया मीडिया इंटरमीडियस का, तो बहुत बड़ी ओरिजिन यहाँ पर होती है। इसके ओरिजिन को जब ज़्यादा स्पेसिफाई होते हुए जब हम कहेंगे तो इसका वेस्टस इंटरमीडियस का ओरिजिन आप कुछ यूँ समझ लें कि अपर थ्री थ्री फोर्थ जो पार्ट है, यहाँ पर देखें आप, ये अपर थ्री फोर्थ पार्ट और लेटरल सरफेस जो शाफ्ट ऑफ फीमर का जो लेटरल सरफेस है और अपर थ्री फोर्थ पार्ट से इसकी ओरिजिन है, और ये भी बेस ऑफ पटेला पर जाएगा। यहाँ पर देखिए क्वाड्रिसेप्स टेंडन बनाते हुए बेस ऑफ पटेला पर जाएगा और उसके बाद यहाँ पर देखिए पटेलर लिगामेंट के द्वारा ये यहाँ तक पहुंचेगा टीबियल ट्यूबरोसिटी तक। लेकिन अल्टीमेटली इसको आप यहाँ तक बोल दें क्वाड्रिसेप्स टेंडन के रूप में, तो ये इंसर्शन पॉइंट आपको यहाँ तक आप एग्जैक्टली बोलना ही बोलना है। तो वेस्टस इंटरमीडियस का बहुत बड़ी ओरिजिन है, यहाँ पर एंटीरियर सरफेस पर three by fourth anterior surface तक से इसकी ओरिजिन है। जब हम बात करते हैं वेस्टस लेटरलिस की तो उसको भी देख लें वेस्टस लेटरलिस के लिए। तो वेस्टस लेटरलिस का, तो यहां पर आप देखें वेस्टस लेटरलिस का, वेस्टस लेटरलिस के लिए कहेंगे तो इसमें क्या है कि upper part of intertrochanteric line, यहां पर आप देखें इंटरट्रोकेंट्रिक, ग्रेटर ट्रोकेंटर और इन लेसर ट्रोकेंटर के बीच में जोड़ने के लिए जो इंटरट्रोकेंट्रिक लाइन होती है वहां से उसके ऊपरी हिस्से से इसका होता है। फिर यहां पर ग्रेटर ट्रोकेंटर आपको दिख रहा है, तो ग्रेटर ट्रोकेंटर के एंटीरियर और इंफीरियर बॉर्डर से इसकी ओरिजिन होगी और यहीं पर ये Upper half of lateral lip of linea aspera, पीछे की ओर जो लीनिया एस्परा होता है उसके लेटरल लिप से upper half of lateral lip of linea aspera से इसकी ओरिजिन होती है और ये जा करके इंसर्ट करेगा। इसके इंसर्शन को थोड़ा सा आपको ध्यान से समझना है। जहां हम इसके लिए मीडियस के लिए कह रहे थे, लेटरल साइड ऑफ पटेला की बात कर रहे थे, सॉरी मीडियस के लिए मीडियल साइड ऑफ पटेला पर इसके इंसर्शन की बात कर रहे थे क्वाड्रिसेप्स टेंडन के रूप में। वहीं पर आप यहां पर देखेंगे लेटरल के लिए आप कहेंगे लेटरल साइड ऑफ पटेला के साइड से ये इंसर्ट करेगा क्वाड्रिसेप्स टेंडन के रूप में। यहां पर देखिए ये ऐसे इसका इंसर्शन हो रहा है। तो इस तरीके से मोर और लेस आपको एक आइडिया होना चाहिए। एग्जैक्ट साइंस की लैंग्वेज या फिर एनाटॉमी की लैंग्वेज में अगर आप आ, बोलने से पहले एक बार इमेजिनेशन का होना बेहद ज़रूरी है, तो उसको मैं ज़्यादा इंपॉर्टेंट समझता हूँ। यहाँ पर जितना भी एंटीरियर कंपार्टमेंट है उसकी नर्व सप्लाई फिमोरल नर्व से होती है, और फिमोरल नर्व कैसे बनता है, ये L two, L three, L four. इससे और ज़्यादा स्पेसिफिक होकर के अगर आप कहें तो L two, L three, L four के बारे में जब कहा जाता है तो यहाँ से इसी ओरिजिन से दो नर्व ओरिजिनेट होती हैं। एक है यहाँ पर, यहाँ पर आपको दो अलग-अलग नर्व के बारे में आपको जानना चाहिए। एक नर्व होगा फिमोरल नर्व और दूसरा है ऑब्ट्यूरेटर नर्व। अब दोनों के लिए अलग-अलग तरीके से हम कैसे ओरिजिन को बताएंगे उसको एक इमेज के माध्यम से मैं दिखाने का प्रयास करूंगा, तो आप ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ पाएंगे। अभी सिर्फ आप ये समझ लें कि L two, L three, L four से ही इसकी ओरिजिन है। अभी जब मैं इसको और डिटेल में अभी तुरंत ही मैं आपको समझाने का प्रयास करूंगा कि लगभग यही बात आप कहेंगे ऑब्ट्यूरेटर नर्व के लिए, लेकिन थोड़े से अंतर के साथ ये बात कही जाती है। तो अभी चूंकि क्वाड्रेटस फिमोरिस पर है तो पहले उसको पूरा समझ लें, फिर मैं आपको बता दूंगा कि फिमोरल नर्व की ओरिजिन और ऑब्ट्यूरेटर नर्व की ओरिजिन का क्या मामला है, उसको यहीं पर आपको समझाने का प्रयास करूंगा। खैर एक्शन को देख लें क्वाड्र, क्वाड्रेटस फिमोरिस के लिए, तो ये नी जॉइंट पर लेग को एक्सटेंड करते हैं और ये इलियोस्वास जो कि पावरफुल फ्लेक्सर है हिप जॉइंट का, उसके लिए भी ये कंट्रीब्यूट करते हैं। तो ये दोनों मिल करके कुछ मामले में हिप जॉइंट पर काम करें, लेकिन हिप जॉइंट के लिए इलियोस्वास को ज्यादा इंपॉर्टेंस दिया जाता है। चलिए थोड़ा सा मैं फिमोरल नर्व को बता दूं यहीं पर। सबसे पहले इस इमेज में ही देख लें आप, यहां पर है, ये है फिमोरल नर्व और यहां पर है ऑब्ट्यूरेटर नर्व। ये देखिए दोनों के ओरिजिन पॉइंट एक जैसे ही हैं, L two, L three, L four ही है, लेकिन यहां पर आप देख रहे हैं एक अलग अलग तरीके से कॉम्बिनेशन बना रहे हैं। तो ये कैसे बना रहे हैं, ओरिजिन तो जैसा लग रहा है एक ही है, तो ये L two, L three, L four है। फिमोरल के लिए आपको याद रखना होगा ये L two, L three, L four के वेंट्रल रेमाई, वेंट्रल रेमाई को भी याद रखना है। वेंट्रल रेमाई के पोस्टीरियर डिवीजन से निकलते हैं, तो यहां पर आपको याद रखना है वेंट्रल रेमाई के पोस्टीरियर डिवीजन से फिमोरल नर्व निकलती है, पोस्टीरियर डिवीजन से, जबकि वेंट्रल रेमाई के एंटीरियर डिवीजन से ऑब्ट्यूरेटर नर्व निकलती है। और अभी मैं आपको बता रहा था, यहां पर आप देखें रेक्टस फिमोरिस के लिए इसकी सप्लाई है ना, यहां पर देखिए लैटरलिस, इंटरमीडियस और मीडियालिस, तो इतनी की नर्व सप्लाई तो अभी ही आप देख लिए है ना। और आप देख रहे हैं ये पोस्टीरियर डिवीजन से निकल करके किसको कर रहा है, ये अपनी नर्व सप्लाई एंटीरियर कंपार्टमेंट को दे रहा है, है ना। नेचर, नेचर की ब्यूटी। यहां पर आपको देखना होगा कि ये क्या कर रहा है, एंटी पोस्टीरियर डिवीजन से निकल रहा है, वेंट्रल रेमाई के पोस्टीरियर डिवीजन से निकल करके यहां पर एंटीरियर कंपार्टमेंट ऑफ थाई को अपना नर्व सप्लाई दे रहा है। वहीं पर आगे जब हम डिस्कस करेंगे तो मैं आपको बताऊंगा कि मीडियल कंपार्टमेंट, जो थाई का मीडियल कंपार्टमेंट है, इमेज वाइज भी आप देख सकते हैं। यहां पर देखिए ये, अ, वेंट्रल रेमाई के, वेंट्रल रेमाई के यहां पर देखिए एंटीरियर डिवीजन से, पोस्टीरियर से तो ये आया जो कि, अ, यहां पर देखिए पोस्टीरियर डिवीजन से निकला और ये देखिए ये आकर के एंटीरियर कंपार्टमेंट को किया, जबकि ये वेंट्रल रेमाई के एंटी, अ, ये वेंट्रल रेमाई के एंटीरियर डिवीजन से ये निकलता है और यहां पर देखिए ये मीडियल कंपार्टमेंट के सारी मसल्स को अपनी नर्व सप्लाई देता है। तो ये कौन है? ऑब्ट्यूरेटर नर्व है। तो ये चीज हमने अभी देखा। यहीं पर हम देख लें सार्टोरियस मसल है एंटीरियर कंपार्टमेंट की, पैक्टिनियस मसल है, यहां पर पैक्टिनियस मसल है एंटीरियर कंपार्टमेंट की, तो उनके लिए भी आप देखें उसके लिए भी जो नर्व सप्लाई देगा वो कौन देगा? फीमोरल नर्व ही देता है। तो यहां पर देखिए फीमोरल नर्व ही उसके लिए नर्व सप्लाई देता है। तो यहां पर हम लोग उन सारी चीजों को देखेंगे। आगे हम चूंकि सार्टोरियस मसल पर जा की ओर बढ़ रहे हैं इसलिए मैंने इस चीज को हिंट में पहले ही बता दिया। तो चलिए देखने की कोशिश करते हैं सार्टोरियस मसल को। ये सार्टोरियस मसल की ओरिजिन कहां से होगी? ये एंटीरियर सुपीरियर इलियक स्पाइन से होगा। तो एंटीरियर सुपीरियर इलियक स्पाइन से इसकी ओरिजिन होगी और ये टीबिया के मीडियल सरफेस पर, टीबिया के मीडियल सरफेस पर सुपीरियर पार्ट में इसका इंसर्शन होगा। तो इस चीज को भी अभी मैं आपको दिखाने का प्रयास करूंगा। सार्टोरियस कहां पर जाएगा? मीडियल सरफेस ऑफ टीबिया के सुपीरियर पार्ट पर जाकर के इसका इंसर्शन होगा और इसमें नर्व सप्लाई होगी फिमोरल नर्व की, L two to L three इसकी ओरिजिन होगा। और यहां पर जब हम इसके एक्शन की बात करेंगे तो चूंकि ये क्रॉस करते हुए जाता है, तो इसलिए यहाँ पर इसके बहुत सारे काम हैं। यहाँ पर आप देखें, ये फ्लेक्स करेगा, एबडक्ट करेगा, लेटरली रोटेट करेगा थाई को हिप जॉइंट पर, क्योंकि क्रॉस करते हुए जाता है। तो ये क्या करेगा, फ्लेक्स कर सकता है हिप जॉइंट को। बात समझ में आता है, एंटीरियर कंपार्टमेंट के जितने भी होंगे, एंटीरियर कंपार्टमेंट के जितने भी जो मसल्स होते हैं वो हिप जॉइंट को कहीं ना कहीं फ्लेक्स करने में मदद करते हैं और नी जॉइंट को एक्सटेंड करने में मदद करते हैं। तो यहाँ पर आप देखें, इसके लिए जब हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पर हमने कहा फ्लेक्स करेगा हिप जॉइंट को, बात समझ में आई। ये एबडक्ट करेगा, एबडक्ट करेगा, तो इस चीज को भी देखना अभी मैं दिखाने का प्रयास करूंगा। और इसके अलावा ये लेटरली रोटेट करेगा थाई को, तो ये थाई को लेटरली रोटेट कराएगा और ये नी ज्वाइंट पर ये फ्लेक्स फ्लेक्शन भी कराता है। जबकि बाकी सभी के लिए हम कह रहे थे, क्वाड्रिसेप्स फिमोरिस के लिए मैंने ये कहा था कि वो नी ज्वाइंट पर एक्सटेंशन कराते हैं, जबकि ये नी ज्वाइंट पर फ्लेक्शन कराएगा। क्यों? क्योंकि ये टीबिया के मीडियल सरफेस पर जाकर के ये इंसर्ट कर रहा है, इसलिए ये एक्शन देखने को मिलता है। दूसरी बात ये है कि जब नी फ्लेक्स्ड होता है तो ये लेग को मीडियली रोटेट कराने का काम करता है। तो ये सारी चीजें अभी हम एक्शन वाइज ही देख लेंगे। इसको अगर एक सिंगल टर्म में अगर हमें बोलना हो तो ये हिप जॉइंट का फ्लेक्शन करा रहा है, इसके अलावा नी ज्वाइंट का भी फ्लेक्शन करा रहा है, ये इंपॉर्टेंट है। ये हिप जॉइंट का भी फ्लेक्शन करा रहा है और नी ज्वाइंट का भी फ्लेक्शन करा रहा है। इसके साथ ही साथ ये लेटरल रोटेशन जो थाई का करा रहा है, इसको भी ध्यान में रखना है। थाई का लेटरल रोटेशन कराएगा भी, अभी मैं इसको जस्टिफाई करने का कोशिश करूंगा। इसके अलावा ये लेग का मीडियल रोटेशन करा पाता है जब नी फ्लेक्स्ड होता है। तो इन सारी चीजों को एक इमेज में देखेंगे तो ज्यादा अच्छी तरीके से समझ पाएंगे। इसकी इमेज को देखते हैं यहाँ पर, तो ये एंटीरियर सुपीरियर इलियक स्पाइन से ये स्टार्ट होकर के ये प्रॉक्सिमल टीबिया का जो मीडियल सरफेस है वहां पर आप देखिए टिबियल ट्यूबरोसिटी पर ये इंसर्ट कर रहा है। ठीक है, इंसर्शन कहां पर है इसका? अपर पार्ट जो मीडियल अपर पार्ट जो मीडियल सरफेस है उस पर ये जाकर के इंसर्ट कर रहा है शेफ्ट ऑफ टीबिया पर, यहां पर देखिए। और ये एंटीरियर सुपीरियर इलियक स्पाइन से इसका ओरिजिन है और ये देखिए क्रॉस करते हुए जा रहा है। इस मसल का एक्शन अगर हम यहीं पर देखें तो ओरिजिन के हिसाब से ही इसको जस्टिफाई कर सकते हैं। ये हिप जॉइंट को यहां पर फ्लेक्स करने में मदद करेगा। दूसरी चीज क्या है कि जब ये ऊपर की ओर कॉन्ट्रैक्ट कराएगा तो आप समझ सकते हैं कि ये जब ये ऊपर की ओर कॉन्ट्रैक्ट कराएगा तो ये जो थाई है वो हिप जॉइंट पर एबडक्ट होगी। तो ये क्या होगा, जब ये ऊपर की ओर कॉन्ट्रैक्ट कराएगा तो इसके कारण क्या होगा, एबडक्ट कराएगा थाई को। आप यहां पर देखें, आप अपने पर ही फील करके देखें, आप देखें क्रॉस है ना, तो जब ये ऊपर की ओर जब खींचेगा ना मसल को, क्रॉस वाइज है, तो इसीलिए एबडक्शन का असर देखने को मिलेगा। आप अपने पैरों पर ही देखें ना, क्रॉस करते हुए जाता है ना, तो आप खींचने की कोशिश करेंगे तुरंत ये एबडक्शन कराने लगेगा थाई का हिप जॉइंट पर। इसके अलावा जब ये खींचता है ऊपर की ओर, तो यहां पर जब आप देखेंगे नी जॉइंट पर एक्शन, तो ये क्या होगा, ये फ्लेक्स हो जाएगा नी जॉइंट। तो इसके मसल को यहीं पर एक्शन के रूप में देखना होगा। दूसरी बात क्या है, इंसर्शन मीडियल सरफेस पर, तो इधर से घुमाव होगा ना, तो नी जॉइंट पर जब आप देखेंगे तो ये मीडियल रोटेशन के लिए भी रिस्पॉन्सिबल होता है। तो इन सारी चीज़ों को यहीं से हम देख सकते हैं। अपने ही पैरों पर देखें आप, तो मान लीजिए आपका चेहरा इधर है, आप मेरे सामने ऐसे बैठे हुए हैं, तो ऐसे आप कल्पना करें कि ये आपके उस पर है, तो जब ये खींचेगा ना तो ये भाग जाएगा साइड में, यानी साइड में भागे यानी एबडक्शन कराएगा। दूसरी बात कि ऊपर क्यों खींचेगा तो ये फ्लेक्शन कराएगा हिप जॉइंट पे। यहाँ पर आपको पता है कि इसके लिए, इसके लेवल पे जब आप इमेजिन करेंगे तो यहाँ पर देख रहे हैं ये मिड साइड में है, मीडियल साइड में, तो इसलिए मीडियल रोटेशन करा देगा नी ज्वाइंट का। तो इस तरीके से इसको याद करना कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं होना चाहिए। तो हमने क्या समझा, सार्टोरियस मसल की ओरिजिन, इंसर्शन और इसके नर्व सप्लाई के बारे में हम पहले ही चर्चा कर चुके थे कि फिमोरल नर्व से इसका सप्लाई होगा। एक्शन भी हम लोगों ने पढ़ लिया था। बात करें पेक्टिनियस मसल की, तो यहाँ पर पेक्टिनियस मसल के बारे में भी जानना जरूरी है। इसकी ओरिजिन कहाँ से होगा? इसकी origin superior ramus of pubis से होता है और ये पेक्टिनियल लाइन ऑफ फीमर पर जाकर के इसका इंसर्शन होता है। तो इसका इंसर्शन कहाँ पर होगा? पेक्टिनियल लाइन ऑफ फीमर पर। और इसकी नर्व सप्लाई जो है ये फीमोरल नर्व और ऑब्ट्यूरेटर नर्व दोनों के द्वारा होती है। ये फीमेरल, फीमोरल और ऑब्ट्यूरेटर दोनों ही नर्व के द्वारा मिक्स्ड नर्व सप्लाई है पेक्टिनियस में। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा इसका एक्शन क्या होगा? ये थाई को फ्लैक्स करेगा और एडक्ट करेगा। आप देखें यहाँ पर इमेज में जब देखेंगे तो इसको समझ पाएंगे। यहाँ पर देखिए इंसर्शन यहाँ पर है, आप देखें पेक्टिनियल लाइन होती है यहाँ पर, तो इस पेक्टिनियल लाइन पर फीमर के इसका इंसर्शन है। ओरिजिन कहाँ पर है? Anterior sorry superior ramus of pubis पर, सुपीरियर रैमस ऑफ प्यूबिस पर इसका ओरिजिन है। इंसर्शन है पेक्टिनियल लाइन पर और इसकी नर्व सप्लाई क्या है? मिक्स्ड है। यहाँ पर इसका फीमोरल नर्व से भी सप्लाई है और ऑब्ट्यूरेटर नर्व से भी सप्लाई है। इसका एक्शन जब आप देखने का प्रयास करेंगे तो आप देख रहे हैं ये खींचेगा, है ना, तो इसलिए ये क्या होगा, अंदर की ओर जाएंगे तो क्या होगा, ये थाई को एडक्ट करेगा, दोनों थाइज को करीब लाने का प्रयास करेगा और ये फ्लैक्स करेगा नी जॉइंट पे। तो anterior compartment thigh hip joint के करस्पॉन्डिंग क्या करते हैं, फ्लैक्स करते हैं, ये बात तो आपको पता ही है। वहीं पर आपने देखा था क्वाड्रा क्वाड्रिसेप्स फिमोरिस के लिए, नी जॉइंट के लिए भी हमने कहा था कि वहां पर वो एक्सटेंशन कराते हैं, याद है आपको बात? तो उस चीज़ को आपको याद रखना होगा क्योंकि काफ़ी कंफ्यूजन है यहाँ पर। उन सारी चीज़ों को वन बाय वन करते हुए आपको याद रखना होगा, तभी हम इन सारी चीज़ों को समझ पाएंगे। नेक्स्ट लेक्चर में हम इन सारी चीज़ों को एक बार फिर से रिवाइज करते हुए हम चलेंगे, फिर हम आगे फ्लेक्सर्स और एक्सटेंशर्स की बात करेंगे, फिर हम फिमोरल आर्टरी, फिमोरल वेन और फिमोरल नर्व की बात करेंगे। उसको हम नेक्स्ट लेक्चर में आपके साथ डिटेल में डिस्कस करेंगे।